Everybody, welcome back to my channel. madhyakalin bharat के इस सेशन में आप सभी का स्वागत है। तो स्टार्ट करते हैं आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। सालुव वंश के बाद विजयनगर पर किस वंश का शासन हुआ? तुलुव वंश का। सालुव वंश के बाद विजयनगर पर किस वंश का शासन हुआ? तुलुव वंश का। तुलुव वंश की स्थापना किसने की? वीर नरसिंह ने। तुलुव वंश की स्थापना किसने की? वीर नरसिंह ने। तुलुव वंश के महान शासक कौन थे? कृष्णदेव राय। तुलुव वंश का महान शासक कौन था? कृष्णदेव राय। बाबरनामा में सर्वाधिक शक्तिशाली शासक किसे बताया गया? कृष्णदेव राय को। बाबरनामा में सर्वाधिक शक्तिशाली शासक किसे बनाया गया? सॉरी, किसे बताया गया? कृष्णदेव राय को। किसके शासनकाल में पुर्तगाली यात्री डोमिंगोस पायस विजयनगर आया था? कृष्णदेव राय के शासनकाल में। किसके शासनकाल में पुर्तगाली यात्री डोमिंगोस पायस विजयनगर आया था? तो कृष्णदेव राय के शासनकाल में। किसके दरबार में तेलुगु साहित्य के आठ सर्वश्रेष्ठ कवि रहते थे, जिन्हें अष्ट दिग्गज कहते थे? कृष्णदेव राय के दरबार में। किसके दरबार में तेलुगु साहित्य के आठ सर्वश्रेष्ठ कवि रहते थे, जिन्हें अष्ट दिग्गज कहते थे? कृष्णदेव राय के दरबार में। तेलुगु साहित्य का क्लासिक युग किसके काल को कहा जाता था? कृष्णदेव राय के काल को। तेलुगु साहित्य का क्लासिक युग किसके काल को कहा जाता था? तो कृष्णदेव राय के शासनकाल को। अमुक्त माल्याद एवं जाम्बवती कत्यानम की रचना किसने की? कृष्णदेव राय ने। अमुक्त माल्याद एवं जाम्बवती कत्यानम की रचना किसने की? कृष्णदेव राय ने। पांडुरंग महात्म्यम की रचना किसने की? तेनालीराम रामकृष्ण ने। पांडुरंग महात्म्यम की रचना किसने की? तेनालीराम रामकृष्ण ने। हजारा एवं विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण किसने कराया? कृष्णदेव राय ने। हजारा एवं विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण किसने करवाया? कृष्णदेव राय ने करवाया। कृष्णदेव राय ने कौन-कौन सी उपाधि धारण की? आंध्र भोज की उपाधि, अभिनव भोज और आंध्र पितामह की उपाधि धारण की। कृष्णदेव राय ने कौन-कौन सी उपाधि धारण की? तो आंध्र भोज, अभिनव भोज और आंध्र पितामह की उपाधि धारण की। तुलुव वंश का अंतिम शासक कौन था? सदाशिव। तुलुव वंश का अंतिम शासक कौन था? सदाशिव। राक्षसी तगड़ी, तालीकोटा या बनीहट्टी का युद्ध कब हुआ? 23 जनवरी 1565 को। राक्षसी तगड़ी, तालीकोटा या बनीहट्टी का युद्ध कब हुआ? 23 जनवरी 1565 को हुआ।
विजयनगर के विरुद्ध बने दक्षिण राज्यों में कौन कौन संघ शामिल थे? बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा और बिदर, और जिसका नेतृत्व आदिल शाह कर रहा था। विजयनगर के विरुद्ध बने दक्षिण राज्यों में कौन कौन संघ शामिल थे? तो बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा, बिदर, और इन जिनका नेतृत्व आदिल शाह कर रहे थे। तालिकोटा के युद्ध में विजयनगर का नेतृत्व कौन कर रहा था? राम राय। विजयनगर की ओर से तालिकोटा के युद्ध में नेतृत्व कौन कर रहा था? तो राम राय। और इसके अगेंस्ट कौन कौन थे? तो बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा, बिदर। विजयनगर के चौथे राजवंश अराविडु वंश की स्थापना किसने की? तिरुमल ने की। विजयनगर के चौथे राजवंश अराविडु वंश की स्थापना किसने की? तिरुमल ने की। अराविडु वंश का अंतिम शासक कौन था? रंग तृतीय। अराविडु वंश का अंतिम शासक कौन था? रंग तृतीय। मैसूर राज्य की स्थापना किसने की? वोडेयार ने की। मैसूर राज्य की स्थापना किसने की? वोडेयार ने की। पुर्तगाली यात्री बारबोसा किसके शासनकाल में विजयनगर आया था? कृष्णदेव राय के शासनकाल में। पुर्तगाली यात्री बारबोसा किसके शासनकाल में विजयनगर आया था? कृष्णदेव राय के शासनकाल में। विजयनगर साम्राज्य की आय का सबसे बड़ा स्रोत क्या था? लगान। विजयनगर साम्राज्य की आय का सबसे बड़ा स्रोत क्या था? तो लगान था। उत्तर भारत से दक्षिण भारत में आकर बसे लोगों को क्या कहा जाता था? बड़वा। उत्तर भारत से दक्षिण भारत में आकर बसे लोगों को क्या कहा जाता था? बड़वा कहा जाता था। विजयनगर की मुद्रा क्या थी? पेगोडा। विजयनगर की मुद्रा क्या थी? पेगोडा। बहमनी राज्य की मुद्रा क्या थी? हून। बहमनी राज्य की मुद्रा क्या थी? हून। युद्ध में शौर्य का प्रदर्शन करने वाले मृत लोगों के परिवार को दी गई भूमि को क्या कहा जाता था? रक्त कोड़गे। युद्ध में शौर्य का प्रदर्शन करने वाले मृत लोगों के परिवार को दी गई भूमि को क्या कहा जाता था? रक्त कोड़गे। नेक्स्ट हम लोग विविध के टॉपिक देखेंगे, जिसमें विश्व में प्रथम पढ़ेंगे हम लोग। एवरेस्ट शिखर पर पहुँचने वाला पहला व्यक्ति कौन था? शेरपा तेंजिंग, जो भारत के थे, व सर एडमंड हिलेरी, जो न्यूजीलैंड के थे। विश्व में प्रथम एवरेस्ट शिखर पर पहुँचने वाला व्यक्ति कौन था? तो शेरपा तेंजिंग, जो भारत के थे, व सर एडमंड हिलेरी न्यूजीलैंड के थे। उत्तरी ध्रुव पर पहुँचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? रॉबर्ट पियरे, जो यूएसए के था। उत्तरी ध्रुव पर पहुँचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? रॉबर्ट पियरी, जो यूएसए का था।
दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? एमुंडसेन, जो नॉर्वे का था। दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? एमुंडसेन, जो नॉर्वे का था। विश्व का पहला धर्म कौन सा था? सनातन धर्म। विश्व का पहला धर्म कौन सा था? सनातन धर्म। उत्तरी ध्रुव पर पहुँचने वाली प्रथम महिला कौन थी? कैरोलिन मिकलसन। उत्तरी ध्रुव पर पहुँचने वाली प्रथम महिला कौन थी? कैरोलिन मिकलसन। दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने वाली प्रथम महिला कौन थी? फ्रैन फिफ, जो कनाडा का था। दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने वाली प्रथम महिला कौन थी? फ्रैन फिफ। पुस्तक मुद्रित करने वाला पहला देश कौन सा था? चीन। पुस्तक मुद्रित करने वाला पहला देश कौन सा था? चीन। कागजी मुद्रा जारी करने वाला पहला देश कौन सा था? चीन। कागजी मुद्रा जारी करने वाला पहला देश कौन सा था? चीन। सिविल सेवा प्रतियोगिता शुरू करने वाला पहला देश कौन सा था? चीन। सिविल सेवा प्रतियोगिता शुरू करने वाला पहला देश कौन सा था? चीन। संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति कौन था? जॉर्ज वाशिंगटन। संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति कौन था? जॉर्ज वाशिंगटन। ब्रिटेन का प्रथम प्रधानमंत्री कौन था? रॉबर्ट वालपोल। ब्रिटेन का प्रथम प्रधानमंत्री कौन था? रॉबर्ट वालपोल। संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रथम महासचिव कौन था? ट्रिगवेली, जो नॉर्वे के थे। संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रथम महासचिव कौन था? ट्रिगवेली, जो नॉर्वे के थे। शिक्षा को अनिवार्य करने वाला प्रथम देश कौन सा था? प्रसा। शिक्षा को अनिवार्य करने वाला प्रथम देश कौन सा था? प्रसा। प्रथम फुटबॉल विश्व कप जीतने वाला देश कौन सा था? उरुग्वे। प्रथम फुटबॉल विश्व कप जीतने वाला पहला देश कौन सा था? उरुग्वे। संविधान निर्माण करने वाला प्रथम देश कौन सा था? संयुक्त राज्य अमेरिका। संविधान निर्माण करने वाला प्रथम देश कौन सा था? संयुक्त राज्य अमेरिका। Thank you. Next आपको नेक्स्ट madhyakalin bharat के टॉपिक मिल जाएंगे। अगर आप इस चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और शेयर भी। Thank you.